मस्कार दोस्तों Oldies in for YouTube चैनल में आपका स्वागत है मैं उसी तरह हम दोस्तों जैसा कि आपने ATL का सैटर वोक्स देखा एप्टिया सैटर वोक्स वैसा ही दोस्तों यहां मैं आपके लिए जिंग एप्टिया सैटर वोक्स लाया हूं जहां दोस्तों बात करेंगे जिंग एप्टिया सैटर वोक्स में हमें कुल कितने चैनल मिल पाते हैं कितने का वोक्स आता है और कौन-कौन से चैनल इसमें एड करवा सकते हैं एड कराने का जो तरीका है कितना हैं से अप चार्ट लगेगा कितनी को सारी चीजे दोस्तो इस वीडियो में जानेंगे लेकिन दोस्तो आपको बताना चाहूंगा इस वीडियो को अगर आपने मिस कर दिया और आपने स्किप करके देखा तो आप कुछ भी समझ में नहीं आएगा यहां जो डिटेल होती है वो में सारी चीजे आपको डिटेल से बताना चाहूंगा तो सबसे पहले दोस्तो कई लोग कहेंगे बॉक्स की फोटो या बॉक्स की जो कोलेटी है इन बॉक्सिंग करके आप दिखा दो तो दोस्तो बॉक्स का डिबबा आपने देखा इस तरह के डिबबे में आता है जिंग सूपर एप्टियर साटब बॉक्स जो दोस्तो फिर ही डिस्पे हम लगा सकते हैं तो चलिए packet को खोल लेते हैं, packet खोलने में क्या दे रही है, दोस्तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना, ताकि पूरी डिटेल आप इसकी जान सेके, दोस्तो पूरा सामान में एक बार बाहर निकाल लेता हूं, क्या-क्या सामान मिलेगा, तो सारी ची सबकुछ होता, तो यह समाल के रखना पड़ता है, यह इस्टोलिशन में हमें देना पड़ता है, दो सेल आपको मिल जाएंगे, रिमोन में आपको सेल बजार से लाने की जरत नहीं है, साथ कंपनी देती है, मज़ा हो गया, 20 रुपर तो 10-20 रुपर तो कम होई गया, अब दोस्तों केबिल के वारा में दोस्तों कमपनी 1x3 का आर्चे केबिल देती है, HDMai इसमें नहीं देती, HDMai अगर आपको लगाना है तो अलग से आपको लगाना पड़ेगा, तो यह 3R से केबिल ओरिजिनल है, अब लेता है दोस्तों एडप्टर की की अडप्टर आपको इस इस तरह का रिमोर्ड है, अब लेते हैं दोस्तों Jink Super Feta Box यहां इस तरह के पैकिंग में यहां मिल पाता है, पैकेट खोल लेते हैं, दोस्तों वीडियो को लाइक करो, चैनल सबस्क्राइब करो, तो दोस्तों Jink Super Feta Box का आगे का फ्रेंट आप देख सकते हो, एक यहां डिस् इस इस तिगर है चिंता मत्कुर इस ट्रेसन होगा तो इनी से ही होगा बात करते हैं दोस्तों LMB का वायर आपका यहां से लगेगा HDMI आप यहां से लगा सकते हो थिरी आचे के बिली यहां से लगेगा और यहां एड़ोप्टर लगेगा तो दोस्तों बॉक्सी कॉलेटी देखी आपने उपर से लोहे की बोडी में है ब्लेक कलर का बॉक्स है यह देखिए इस तरह अब बात करते हैं दोस्तों इस सैटर बॉक् चार साल आपको देखने को मिलेंगे और एफ टेश चेनल मिलेंगे भाई पूछ रहा है कितने चेनल मिलेंगे इस फ्री वाले डिबे में तो दोस्तों 1930 या 230 की आच पास जिसमें चेनल मिल जाते है, 220 मिल जाते है जो भी है पिल जाएगे जिंक सूपर फेटा बोक्स में कुछ चैनल कमाते हैं और एटेल का जो सैटर बोक्स है उसमें चैनल जाद आते हैं एटेल का सैटर बोक्स में 270 चैनल आते हैं इसमें थोड़े कमाते हैं 220 या 230 के अप्रोक्सिस का जो प्लान है उसमें आते हैं वह आगे में next video बताऊंगा उसमें पुरा detail से बताएंगे कि कितने channel इस पे आते हैं कौन-कौन से channel हम activate करा सकते हैं वो पुरा अगला video आएगा ये दोस्तो जिंक super feta box से 4 साल FTA channel आप इसमें देख सकते हो और इसमें दोस्तो आप अलग से भी channel add करा सकते हो कई लोगों के सवाल ते कि मुझे तो sport देखना मुझे तो और भी कुछ देखना तो दोस्तो आप इसमें अलग से add करा हो कोई दिक्कत नहीं है आपको इसमें add कराने के ncf charge देने होंगे हैं बताना चाहूंगा दोस्तों पांच रुपे से क Separate चैनल होता है नो पचास पीसे का एक रीभ पे का पांच रुपे का न अब तक तो दोस्तों आपको 5 रुपे NCF 4 देना पड़ेगा उसके बाद में चैनल है चैनल की GST है यह आपको इसमें देना पड़ेगा अब बताना चाहूंगा मेरे पास 22 रुपे का चैनल मुझे एक्टिवेट कराना तो उसमें कितना NCF देना दोस्तो 22 रुपे का जो 5 रु NCF चार्ज होगा प्लस उसका चैनल का चार्ज होगा प्लस आपको GST देनी होगी इस सैटा बॉक्स के अंदर नेक्स्ट वीडियो दोस्तों इसमें लाओंगा एटेल पे कि इसमें कितना NCF लगता क्योंकि दोनों की जगर कंपरेजन करेंगे दोनों में तो लेंगे तो कितन में भी है इसमें दोस्तों GNMOL चल जाता है बिना रिचार्ज के और उसमें दोस्तों GNMOL के लिए आपको 50 पेसे कार अलग से एक्टिवेट कराना पड़ेगा 50 पेसे देखे ये भी बहुत लंबी कहानी है तो दोस्तों बताना चाहूंगा आपको यह जो जिंग सुपर फेट तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके कमेंट जरू करना कि आप अगला वीडियो लाओ किस पे लाओ तो दोस्तों इन बॉक्सिंग वीडियो आपने देख ली जिंग सुपर फेटा बॉक्स के तो आने वाला वीडियो जल्द ही आने वाला है तो उमेद करता हूंगा दोस्त अगर दोस्तों इस वीडियो में आपको कुछ पूछना कुछ आपके सवाल है तो मुझे कमेंट करना मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा